और अब बात करेंगे जुडो कराटे प्रतीस परधा की जिसका आयोजन मुंबई के विले पारले पास्चिम में किया गया था कई प्रतीस परधियों ने अपने हुनर का प्रदर्शन किया जिन में कुछ कर दिखाने का जजबा कूट कूट कर भरा हुआ था मुंबई के विले पारले पास्चिम में सिध्ध कला टाइकवांडो अकैडमी की तरफ से नवा ओपन इंटर टाइकवांडो चैंपियन सीब 2020 का आयोजन किया गया जुडो कराटे की प्रतियोगी ता विले पारले पास्चिम के जुहु स्थित गांधी सिक्षन भवन में इसे बखुबी उन बच्चों को सिखाया गया जिनके भीतर जुडो कराटे कला सीखने का जजबा है सिध्ध कला टाइकवांडो अकैडमी के ट्रेनर को सिखाने के लिए भी विसेंस रूप से स्पसलिस्ट बलाई जाते हैं सिध्ध कला टाइकवांडो अकैडमी के बच्च कर देश का नाम रौशन करें नाम विनित सावंत है मैं राइन इंटरनाशनल स्कूल में एज़ तैकॉंडो कोच हूँ और पिछले दस सालों से में जैसर के साथ सिद्धकल ट्रेनिंग ले रहा हूँ और बच्चों को भी ट्रेनिंग दे वी रहा हूँ और पिछले तीन सालों में हमारे एकडमी की इतनी प्रोग्रेस हो चुकी है कि हमारा एक बच्चा है जो अर्नाव अत्रे वह एशन चैंपेंशिप के मतलब दोनों फाइट और पुमसे के लिए दोनों के लिए वर्ल चैंपेंशिप और ओलंपिक्स तक पीप पॉच्चने की बहुत कोशिश करूंगा और वापे भी गोल्ड आने की कोशिश करूंगा मेरा नाम निशान सुरेश शिंदे है और मैं सिद्धकला एकडमी का कोच हूँ और जैश सर के अंडर में गाइडन्स तेसर के अंडर हम लोग ट्रेनिंग देरें सिद्धकला एकडमी में और हमारी पूरी कोशिश है कि पुमसे और स्पाइरिंग में हम लोग इंडिया के लिए मेडल लाइफ वर्ल चैंपेंशिप और एशन गेम्स में और हमारा य हमेशा से कोशिश यह है कि हमारे बच्चे जो महाराष्टा स्टेट नैशनल और एशन चैंपेंशिप तक जाए और हम लोग बच्चों को कम से कमें एवरी डे चार घंटे हम लोग ट्रेनिंग ले रहें और पैरेंस का भी बहुत अच्छा सपोर्ट है वह बच्चों के साथ ताइकोंडो भी अच्छी तरह से मैनेज कर रहें और लास्ट हम लोगों ने नैशनल चैंपेंशिप में ओवरॉल नैशनल में लोगों ने थर्ड प्लेश जीता था हमारे अकडमी ने और इसी लास्ट येर एक अरणवात्र है एशन चैंपेंशिप में जाके उन्हें फिफ्ट रैंकिंग उसने हासिल की